नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के channel में। और आज हम अपनी एट्थ वीडियो जो हम प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स कर रहे हैं SSC CGL के, जो 2017 में हुए थे, आज हम करेंगे 10 अगस्त जो सेकंड शिफ्ट में हुआ था। और इससे पहले जितने भी मैंने आपको एग्जाम करवा दिए हैं, फिर एनालिसिस करवा दिया है, वो एक अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है SSC प्रीवियस पेपर करके, तो आप जाकर वहाँ पर उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। और आपको पता है कि आने वाले टाइम में SSC के एग्जाम होने वाले हैं, तो प्रीवियस ईयर से जो प्रैक्टिस जितनी हम कर सकते हैं वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है हमारे एग्जाम के लिए, क्योंकि बहुत बार जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया हुआ है और इवन आपके सामने प्रूफ भी दिया है, ये जो एग्जाम मैं आपको करवा रहा हूँ कि जो क्वेश्चंस हैं वो रिपीट होते हैं बार बार, आपके एरर रिपीट हो रहे हैं, आपके कहीं ना कहीं वन वर्ड रिपीट हो रहे हैं, तो ये हेल्पफुल होते हैं आपको प्रैक्टिस करने में। मॉक टेस्ट से भी ज़्यादा ये चीज़ें आपके काम आने वाली हैं जब आप एग्जाम देने जाएंगे। चलिए आज हम अपना स्टार्ट कर लेते हैं एट्थ वीडियो। आपके सामने ये दो फर्स्ट दो क्वेश्चन है, उनके अंदर एरर है, तो एक बार वीडियो पॉज करिए और फर्स्ट ट्राई आप करिए, एटलीस्ट आप एक तुक्का ही मार के देख लीजिए कि आपको कितना आता है। चलिए करिए एक बार, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, in spite of the doctor's stern warning Latika continue continued taking sugars in her milk. आपको पता है कि अगर कोई आ, कुछ एक वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनके साथ आप एस लगा के उन्हें प्लूरल नहीं कर सकते। जैसे मैं कहता हूं कि वाटर, वाटर के साथ आप क्या प्लूरल कर पाएंगे? क्या वाटर्स हो पाएगा? नहीं, वाटर्स नहीं हो पाएगा, ये प्लूरल नहीं हो पाएगा। जिसमें मैं कहता हूं गोल्ड, तो क्या आप गोल्ड्स कर पाओगे? नहीं, गोल्ड्स नहीं कर पाओगे। हाँ, बेसिकली एक आप वाटर का वाटर्स तो होता है, लेकिन उसमें ना मीनिंग चेंज हो जाते हैं। वाटर का मतलब होता है पानी, वाटर्स का मतलब होता है तालाब, लेकिन गोल्ड का गोल्ड्स नहीं हो सकता। या फिर मैं कहूँ कि पानी पानियों, ऐसा नहीं हो सकता। मतलब समझ रहे हो कि कुछ एक ऐसे नाउन होते हैं जिनके साथ आप एस या ई एस लगा के उनको प्लूरल नहीं कर सकते। बेसिकली वो मटेरियल नाउन हो सकते हैं, वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो सकते हैं, समझ में आया, या फिर वो पर्सनल नाउन हो सकते हैं। खैर ये वाली चीज़ें मैंने आप लोगों को अपनी ग्रामर वीडियोस के अंदर ऑलरेडी करवा रखी है, तो जाकर आप वो देख सकते हैं। उसकी भी अलग अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है English Grammar करके, प्रोनाउन उसमें ख़त्म होने वाला है, तो बहुत अच्छे से वो मैंने चीज़ें आप लोगों को करवाई है। तो यहाँ पर आप जो देख रहे हो ना शुगर, तो शुगर्स ये गलत है, शुगर होगा, शुगर्स नहीं हो सकता। समझ में आया? तो आपके सामने जो एरर है यहाँ पे थर्ड के अंदर हो गया। Okay, second example, second question के ऊपर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है myself and Roshni will take care of the event on Sunday. अच्छा, यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन पढ़ाया था, रिफ्लेक्सिव मैंने आपको प्रोनाउन पढ़ाया था, मैंने साथ ही साथ आप लोगों को एक एम्फेटिक प्रोनाउन भी पढ़ाया था।
ये दो चीजें मैंने पढ़ाई थी। अच्छा, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन वो होता है जिसमें, अ, जैसे कि मैंने कहा मैंने अपने आप को मार लिया, I, I hit, I hit myself, I hit myself, ये कहूँगा मैं, भाई मैंने अपने आप को मार लिया तो कैसे कहूँगा आई हिट माई सेल्फ। अब मैं कहूँ मैंने किसी और को मार दिया, आई हिट हिम, या मैंने कहूँ मैंने तुमको मार दिया, आई हिट यू। तो यहाँ पर अगर कोई एक्शन करने वाला और उसके ऊपर एक्शन होने वाला वो दोनों ही सेम है, तो वहाँ पर जो रिसीवर होता है वहाँ पर रिफ्लेक्सिव केस का यूज किया जाता है। तो यहाँ पर रिफ्लेक्सिव केस आता है। कभी भी रिफ्लेक्सिव केस को आप स्टार्टिंग में यूज नहीं कर सकते, क्योंकि ये रिसीवर का काम कर सकते हैं ना भाई, यहाँ पर एक्शन इसके ऊपर होगा और ये यहाँ पर वापस पहुँचा देगा। तो एक तरीके से रिफ्लेक्सिव केस को कभी भी हम स्टार्टिंग में नहीं कर सकते, माई सेल्फ हिट नहीं हो सकता। या फिर एक एम्फेटिक होता है, एम्फेटिक जैसे कि I myself, I myself hit, I myself hit myself, भाई मैंने खुद अपने आप को मार लिया। ये माई सेल्फ इसके ऊपर एम्फसाइज, एम्फसाइज करने के लिए आया, एक तरीके का एडजेक्टिव का काम कर रहा है। तो ये प्रोनाउन एम्फेटिक प्रोनाउन है, लेकिन काम इसके लक्षण देखो तो वो तो एक तरीके का एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव होता क्या है, जो नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई कर दे, तो एक तरीके का ना प्रोनाउन को ही क्वालिफाई कर रहा है ना ये वर्ड। तो यहाँ पर मैं एडजेक्टिव कहेंगे नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि एडजेक्टिव की तरह तौर के पे ये काम कर रहा है, है ये एम्फेटिक प्रोनाउन। एम्फेटिक प्रोनाउन का काम होता है कि जो पर्सन होता है उसके ऊपर एम्फसाइज करना, यहाँ पर इसके ऊपर एम्फसाइज यानी जोर देके स्ट्रेस देके कहा जा रहा है कि मैंने भैया खुद, मैंने खुद मार लिया अपने आप को, I myself hit myself. तो यहाँ पर ये एम्फेटिक प्रोनाउन है और ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है। अब यहाँ पर इन दोनों कंडीशंस में देखा आपने, क्या यहाँ पर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन या एम्फेटिक प्रोनाउन, क्या इनसे कोई सेंटेंस की शुरुआत हो सकती है? अरे बिल्कुल भी नहीं हो सकती। और ये वाला कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से प्रोनाउन वाली वीडियोस में मैंने करवा रखा है आप लोगों को। इसके ऊपर कम से कम मैंने 40 मिनट की क्लास ली है, जिसके अंदर मैंने एग्जाम्पल आपको एरर करवा के दिखाए हैं कि कैसे एरर आते हैं। तो यहाँ पर ये जो माई सेल्फ लिखा हुआ है ना, ये गलत लिखा हुआ है भाई, ये गलत है। आई होगा, आई एंड रोशनी, वैसे रोशनी एंड आई होता है, पहले थर्ड पर्सन आता है फिर फर्स्ट पर्सन आता है यहाँ पे। खैर ये माई सेल्फ यहाँ पे नहीं होगा तो फर्स्ट में एरर आ जाएगा यहाँ पे। तो रीजन मैंने आप लोगों को बताया, क्लियर। आओ जरा थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन एक बार वीडियो पॉज करिए और एक बार करने की कोशिश करिए। चलिए अच्छा, थर्ड क्वेश्चन यानी ये जो फिल इन द ब्लैंक्स है, third question, dash the rain stopped the concert had to be suspended. भाई जब तक रेन स्टॉप नहीं हो जाती तब तक क्या कर रखा है, कॉन्सर्ट को सस्पेंड कर दिया गया। भाई कब तक, अनटिल, यहाँ पर एक तरीके का टाइम है ना, अनटिल, अनलेस, टिल, वाइल, ये तो आएँगे नहीं, तो क्या आ जाएगा अनटिल। क्लियर यहाँ पे। अच्छा सेकंड, फोर्थ पे आते हैं। The elephant, the elephant stampeded, stampeded and tore dash the street. अच्छा यहाँ पर आपके सामने प्रीपोजिशन दे रखी है, उस प्रीपोजिशन के अकॉर्डिंग भरना है। अब समझो जरा, एक होता है टीयर डाउन। टीयर डाउन का मतलब होता है तोड़ फोड़ कर देना, हंगामा उठा देना। ये स्टैम्पीड का मतलब होता है, स्टैम्पीड का मतलब होता है आ, ये भी भगदड़ हो जाना। तो एलिफेंट ने एकदम भगदड़ मचा दी और सब कुछ तोड़ दिया स्ट्रीट में, स्ट्रीट पर। तो यहाँ पर टीयर डाउन आएगा, टोर डाउन, ये सेकंड फॉर्म है टीयर टोर, तो सेकंड फॉर्म के साथ टीयर डाउन, यहाँ पर इसके साथ आ जाएगा ये फोर्थ। क्लियर यहाँ।
आओ जरा, अरे क्या हो रहा है, हाँ फिफ्थ और सिक्स्थ, फिफ्थ जो है, फिफ्थ और सिक्स्थ में आप लोगों को सिमिलर मीनिंग बताना है, यानी स्कटल, स्कटल का आपको सिमिलर मीनिंग बताना है और उसके साथ साथ लक्वेशियस, लक्वेशियस का आपको सिमिलर मीनिंग बताना है। चलिए जरा एक बार करिए। ओके, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी। देखिए स्कटल, स्कटल का देखिए ये जो होता है ना वर्ड स्कटल, ये दो होते हैं, एक के नाउन, नाउन भी होता है और एक ये वर्ब भी होता है। अच्छा, जब ये वर्ब होता है ना, इसमें इसका मीनिंग होता है तबाह करना, ठीक है, तबाह करना, तबाह करना, नष्ट करना, भागना, ये वाली चीज आ जाती है इसका मीनिंग, ठीक है। और जब ये नाउन होता है तो इसका मतलब होता है अंगीठी, अंगीठी, ठीक है। अब यहां पर इसका मीनिंग हमें ढूंढना है। अच्छा, यहां पर ये जो मीनिंग है, ये जो वर्ड है सॉलिटरी, सॉलिटरी का मतलब होता है अकेला, अकेला सन्यासी, अकेला सन्यासी। यहाँ पर तो फिर स्कटल तो एक अंगीठी या फिर तबाह करना, इनमें से कुछ भी नहीं है, तो ये नहीं हो सकता। अच्छा, अगला जो है वो है सुपरफिशियल। सुपरफिशियल, सुपरफिशियल का मतलब होता है सतही, यानी एक तरीके का सतह का ऊपरी भाग, अगंभीर, ठीक है। अगला जो वर्ड है ये है सूथिंग। सूथिंग का मतलब होता है संतुष्ट करने वाला, संतुष्ट यानी आपके कष्ट हरने वाला, सूदिंग, तो ये, ये नहीं हो सकता। तो यहाँ पर एक तरीके से यही वर्ड बच रहे हैं, ये है ब्रेजियर। ब्रेजियर का मतलब होता है अंगीठी, ब्रेजियर का मतलब होता है अंगीठी। तो स्कटल, स्कटल का मीनिंग, इसका सिमिलर मीनिंग हो जाएगा ब्रेजियर। क्लियर यहाँ पे। अच्छा, आ, यहाँ पर आते हैं अगले वाले पे, लोक्वेशियस। लोक्वेशियस का मतलब होता है बातूनी, लोक्वेशियस का मतलब होता है बातूनी, बातूनी। अब यानी बात करें तो पहला यहाँ पर ऊपर ही ऊपर चमक रहा है, टॉकेटिव, टॉकेटिव का मतलब होता है बातूनी, तो ये आ जाएगा इसका answer. Foolishness, graceful, entertainer, I think इन तीनों के तो मीनिंग आप लोगों को पता है, मूर्खता, सुंदरता, ग्रेसफुल बहुत सुंदर, एंटरटेनमेंट जो मतलब आपको मनोरंजन प्रोवाइड कराए, तो ये वाले हो गए। हाँ, सेवन्थ और एट्थ, इन दोनों में आप लोगों को अभी आपने सिमिलर मीनिंग ढूंढे, और सेवन्थ और एट्थ में अब आप लोगों को क्या करना है, इनके अपोजिट मीनिंग ढूंढने हैं। चलिए एक बार खुद से कोशिश करिए। अच्छा ओके, उम्मीद कर रहा हूँ कि जैसा कह रहा हूँ कि आप लोग कर रहे हो, एटलीस्ट आप लोगों को आपकी गलती होने पर जब मैं करेक्ट कराऊंगा वो प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो जाती है कि आप अच्छे से याद रख पाएंगे उसको। हाँ, सेवन्थ पे आते हैं। सेवन्थ है ऑप्स, ऑफस्केट। ऑफस्केट, ऑफस्केट का मतलब होता है अंधेरा करना, अस्पष्ट करना। ऑफस्केट का मतलब होता है अंधेरा करना, अंधेरा करना, अंधेरा करना या फिर कहें अस्पष्ट करना, अस्पष्ट करना यानी चीज स्पष्ट नहीं है, क्लियर नहीं है, ठीक है, करना, ये क्या लगा। अच्छा, अंधेरा करना, अस्पष्ट करना हो गया। तो अच्छा, एनवेलोप, एनवेलोप तो होगा नहीं। पजल, पजल ये तो और ही पजल कर रहा है, अस्पष्ट होगा। अच्छा, आगे हेज, हेज का मतलब होता है धुंध, कोहरा, नहीं भाई, तो ये रहा क्लेरिफाई। अरे भैया आपने अस्पष्ट करा है, कम से कम क्लेरिफाई तो करो, स्पष्ट तो करो उसको। तो ऑफस्केट का मतलब हो गया यहाँ पे क्लेरिफाई।
अच्छा, अगले पे चलते हैं ट्रायम्फ। ट्रायम्फ का मतलब होता है आनंद मनाना, आनंद मनाना, विजयोल्लास, खुशी बनाना, एक तरीके का मतलब जीत की खुशी बनाना। तो ये हो गया यहाँ पर। तो यहाँ पर अगले इसका अगर इस देखें स्टैब्लिश, स्टैब्लिश का मतलब होता है स्थापित करना, सिद्ध करना, तो यहाँ पर तो इसका तो होगा नहीं। हाँ, सोरो, सोरो का मतलब होता है दुख, अरे ऑब्वियसली यही होगा, आप खुशी मना रहे हो, आनंद मना रहे हो, तो इसका अपोजिट तो सोरो ही जाएगा। अच्छा, डिसडेन, डिसडेन का मतलब होता है तिरस्कार, घृणा करना, तो ये तो होगा नहीं ना। अच्छा, अगला जो है एलेशन, एलेशन का मतलब होता है उत्साह, गर्व, तो ये भी नहीं है, तो आपके सामने हो गया सोरो, तो बेस्ट यही हो गया अपने सामने, क्लियर। अब आते हैं नाइन्थ और टेंथ, यहाँ पर आपके सामने ईडियम्स दे रखे हैं, आपको उनके मीनिंग निकालने हैं। चलिए एक बार, ओके। नाइन्थ है चिकन हार्टेड। चिकन हार्टेड मतलब कि एक होता है ना मुर्गी भर का दिल, मतलब चिकन जैसा तेरा दिल है, यानी चिकन का तो एकदम कमजोर होता है, तो, तो ये होता है कावर्ड, क्लियर। यहाँ पे तो इसका आ जाएगा कावर्ड। अच्छा, red letter day, red letter day का मतलब होता है बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होता है, सिग्निफिकेंट डे, सिग्निफिकेंट डे, तो हो गया आपके सामने। और ईडियम्स के लिए भी मैंने एक अलग से आप लोगों के लिए पीडीएफ, अ, प्लेलिस्ट बना रखी है, तो जाकर आप देख सकते हैं। उनमें मैंने आप लोगों को ईडियम्स, अ, विद इमेजेस, अ, या फिर कहीं ट्रिक के साथ आपको वो करवा रखी है। अच्छा, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के अंदर आपको सेंटेंस इंप्रूवमेंट कर रहे हैं, जो ये आपको डार्क बोल्ड अक्षर्स में लिखे हुए हैं ना, इनको इंप्रूव करके लिखना है कि इनको अच्छे से कैसे लिखा जा सकते हैं। चलिए एक बार कोशिश करिए। ओके, इलेवेंथ पे आते हैं। इलेवेंथ कह रहा है ही jumped off the train while it had been running. अरे भाई वो ट्रेन के आगे कूद गया, कब? जब ट्रेन चल रही थी। वाइल इट वॉज रनिंग, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है एक तरीके का कह सकते हैं, बड़ा इजी भी था। तो यहाँ पर आ गया it was rain, it was running. अच्छा, I didn't see him since we met two years ago. अरे भाई मैंने उसको तब से नहीं देखा जब हम लास्ट टाइम दो मतलब मिले थे, जब हम लास्ट टाइम हम मिले थे। तो we have not seen, we have not seen, I, I have not seen him, I have not seen him. तो ये आ गया आपके सामने सेकंड। अच्छा, यहाँ पर आते हैं थर्टींथ और ट्वेल्थ, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कहते हैं। अच्छा, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में थर्टींथ, थर्टींथ पे आते हैं। थर्टींथ कह रहा है one, one who, who is new to a profession, मतलब कोई इंसान एक बार नया होता है किसी काम में, कोई नया होता है तो उसको क्या कहते हैं भाई? उसको कहते हैं टायरो। टायरो का मतलब होता है नौसिखिया, तो टायरो का मतलब होता है नौसिखिया, तो इसका आंसर आ जाएगा न-, टायरो। अच्छा, यहाँ पे न्यूआंस, न्यूआंस का मतलब होता है अति सूक्ष्म। ये जो आपको न्यूआंस दिख रहा है ना, न्यूआंस का मतलब होता है अति सूक्ष्म, बहुत ही सूक्ष्म अंतर होना, ठीक है, बहुत ही। अच्छा, वेंडल, वेंडल का मतलब होता है, न, गुंडा, एक तरीके का वेंडल गुंडा हो गया। अच्छा, फोर्टीन्थ पे आते हैं। फोर्टीन्थ कह रहा है स्पीच और a presentation made without previous preparation, मतलब आपने बस ऐसे ही गए और कुछ भी तैयारी नहीं कर रखी थी और आप प्रेजेंटेशन देने लग गए, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोला जाता है एक्सटेम्परी। एक्सटेम्परी, एक्सटेम्परी ये रहा आपके सामने। एक्सटेम्परी का मतलब होता है बिना तैयारी के, बिना तैयारी के। अच्छा, ये जो है सेलिल्क्वी, सेलिल्क्वी ये रहा। सेलिल्क्वी का मतलब होता है, सेलिल्क्वी का मतलब होता है अपने आप से बात करना, ठीक है। तो एक साथ आप बहुत सारे मीनिंग सीख रहे हैं, तो इसका तो ये आ जाएगा। सेलिल्क्वी का मतलब होता है अपने आप से बात करना, ऑब्वियसली अपने आप से बात करनी चाहिए। अच्छा, ओबिचुरी, ओबिचुरी का मतलब होता है शोक संदेश, शोक संदेश मतलब बहुत दुख भरी संदेश ऐसा बताना यहाँ पर। हाँ, ये जो है यूफेमिज्म, यूफेमिज्म, यूफेमिज्म का मतलब होता है प्रयोक्ति या व्यंजना, मतलब कि ये थोड़ा सा ऐसा होता है कि आप कोई वर्ड कहना चाह रहे हो और वो वर्ड बहुत ज़्यादा उस सिचुएशन में बहुत ख़राब लगेगा, तो उसको थोड़ा सा हल्का ले, पोलाइटनेस वे में कैसे बोला जाता है, तो उस चीज़ को कहते हैं यूफेमिज्म। क्लियर यहाँ पे। फिफ्टींथ और सिक्सटींथ के अंदर आप लोगों को स्पेलिंग टेस्ट है, मतलब कि इनमें से कुछ गलत दी हुई है, आपको वो ढूंढनी है कि कौन सी गलत दी हुई है। फिफ्टींथ में देखिए जरा। अच्छा, फिफ्टींथ में है मिलीनियर, बिल्कुल सही है। ओमिजन बिल्कुल सही है। फॉरेन इस एकदम सही है। हाँ ये रही। अरे भाई तीन गलत मिल गई तो अगली तो गलत, आ, तीन सही मिल गई तो अगली तो गलत मिलनी है। यह है प्रोप्राइटरी, प्रोप्राइटरी, प्रोप्राइटरी का मतलब होता है यहाँ पर, यहाँ पर प्रोप्राइटरी में यहाँ पर ए आना था, आर से पहले यहाँ ए आना था। प्रोप्राइटरी, प्रोप्राइटरी का मतलब होता है मालिकाना, स्वामी, ठीक है। अच्छा अगले में देखते हैं, चल रहा हाँ, अपीजमेंट बिल्कुल सही है, एबनॉर्मेलिटी बिल्कुल ठीक है, एक्सेंचुएट, एक्सेंचुएट बिल्कुल सही है। अच्छा कौन सा, अरे ये जो बचा ना यही तो है। अच्छा यहाँ पर क्या है, एक्विंटेंस, एक्विंटेंस, एक्विंटेंस का मतलब होता है परिचित, जान पहचान। एक्विंटेंस, एक्विंटेंस का मतलब होता है परिचित होना, जानकारी होना। तो यहाँ पर आपके सामने ये गलत होगी। अच्छा क्या आना था यहाँ पे, ये ई की जगह पे ए आना था, दोनों में ए की गड़बड़ होगी। क्लियर। अच्छा सेवनटीन्थ और एटीन्थ, सेवनटीन्थ और एटीन्थ पी क्यू आर एस, मतलब जो हम कहते हैं जंबल आपके सामने ऊपर नीचे कर रखे हैं इनको, आपको सेंटेंस को सही करने हैं। अच्छा सेवनटीन्थ पे आते हैं। सेवनटीन्थ में आपको एक ट्रिक मैंने आपको बताई थी, आप एक बार जरा इनको देख लीजिए। अरे स्टार्टिंग में एस पी क्यू पी, मतलब आपको ये पता चला आर से तो सेंटेंस स्टार्ट होना नहीं, या एस पे या पी से या क्यू से या पी। अच्छा पी से चलते हैं। And the victims are likely to be the poorest and the poorest of the poor as well as they so the, the very source of water, rivers, wetland and aquifers. अच्छा यहाँ पर कोई भी इसका मीनिंग नहीं बन रहा कि कोई भी और विक्टिम जो है वो, वो गरीबों से भी गरीब, मतलब गरीबों में भी बहुत ज़्यादा गरीब होते हैं वो, और जो पानी है, जो मतलब सोर्स है पानी का, वो नदियाँ हैं, तालाब हैं, तो ये हो गया। यहाँ पर इस लाइन का मतलब ये हो गया, क्यू बोल रहा है तो एक बार पी को छोड़ देते हैं तो कहीं पे भी इसका लॉजिक नहीं बन रहा है। अच्छा ये कह रहा है in India water conflicts are likely to worsen before they begin to be resolve, मतलब कि रिजोल्व करने से पहले ही वो चीज़ें बहुत ज़्यादा भयानक हो गई हैं भारत के अंदर जो पानी का जो कन्फ्लिक्ट है उसको लेकर। अच्छा ठीक है, एक बार हो सकता है, मे भी हो सकता है। अच्छा पी के ऊपर यानी ये वाली चीज़ें तो आपके सामने क्लियर हुई ना, ये नहीं हो सकती। अच्छा एस वाला और देख ले, water is radically altering and affecting political boundaries all over world between as well as within countries. पानी जो है एक ऐसी, एक ऐसा मतलब है कि वो बाउंड्रीज को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है पूरे दुनिया के अंदर, चाहे वो देश के अंदर हो या फिर देश के बाहर हो, ठीक है। तो ये वाली चीज़ काफ़ी सही लग रही है मेरे को, ठीक है। यहाँ पर इसके बाद एस को लेते हैं, एस के बाद कह रहे हैं, तो एस के बाद कह रहा है in India, in India water conflict are likely to worsen, मतलब पहले तो बता दिया कि पानी कितनी तरह प्रभावित करता है और फिर भारत में आते हैं, भारत के बारे में बता रहे हैं, तो यहाँ पर आपके सामने हो गया फर्स्ट। अच्छा यहाँ पर आते हैं एटीन्थ, एटीन्थ में आपके सामने पी एस क्यू आर, अरे सारे दे रखे इन्होंने, एक छांट लिया यानी आप लोगों के लिए सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। <clears throat> चलिए यहाँ पर पी पर आते हैं। पी कहता है for one very few entrepreneur, entrepreneur are willing to take on a new outsource unless it comes with a guarantee of a certain level of sales। मतलब कि बहुत कम ऐसे उद्यमी होते हैं जो चूज करते हैं कोई नया आउटसोर्स जब तक कि एक उनको गारंटी ना दी जाए एक, एक सर्टन लेवल की, मतलब कि इस लेवल तक तो सेल हो पाएंगी। अच्छा, this invariable acts as incentive for outsource to be lax in developing the business. अच्छा ये जो इनवेरिएबल है, कौन सा इनवेरिएबल, ये अभी तक बात नहीं हुई है, तो इससे ये पता चले ये जो इनवेरिएबल है वो एक्ट करेगा एक इंसेंटिव, यानी उनको बढ़ावा देगा आउटसोर्स को जो ढीले पड़ गए हैं डेवलपिंग नेशन के, डेवलपिंग बिजनेस के अंदर। अच्छा अब ये नहीं पता क्या होगा। Despite being the dominant partner, तो यानी मैं कह सकता हूं कि क्यू वाला तो साइड में हटा दो, despite being the dominant partner in the relationship the outsourcer does not always have all the advantages. बावजूद इसके कि प्रभावशाली पार्टनर होना एक रिलेशनशिप में जरूरी नहीं कि आउटसोर्स हमेशा आपको एक एडवांटेज, हमेशा एडवांटेज देगा। क्लियर। एस क्या कह रहा है, the trader, the trade refer, the trade refer to it, जो ट्रेड है वो इसको रेफर करते हैं, किसको रेफर करते हैं, क्योंकि इट किसी के लिए तो आया होगा ना, इसको रेफर करते हैं as the minimum guarantee clause, as the minimum guarantee clause, इसको एक मिनिमम गारंटी क्लोज में रेफर करते हैं। Which mean that, जिसका मतलब ये होता है that if अगर a outsource is unable to reach an anticipated sales level, अगर एक आउटसोर्स उस लेवल तक नहीं पहुंचाता, पहुंच पाता जिस तक हमने सोचा है या फिर जिस तक यहाँ तक सोचा गया है, ही will be compensated, उसको कंपनसेट करना होगा उस बैलेंस अमाउंट को। तो ये वाली चीज होगी। तो काफी चीज़ें यहाँ पर, यहाँ पर ये हो रहा है कि यहाँ पर पी के बाद एस आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर एक बात होगी ना कि भी गारंटी की बात हो रही है एक लेवल पे कि भी, अ, आउटसोर्स को उस लेवल की गारंटी देनी होगी, तो यहाँ पर पी के बाद तो एस आएगा, ठीक है, पी के बाद तो एस आएगा, अरे ये रहा पी के बाद अकेला यहीं पर ही एस है, तो आर से स्टार्ट हो जाएगा हमारे सामने, तो यहाँ पर आ जाएगा फोर्थ इसका आंसर। तो ऐसे हम देख सकते हैं, बाकी हम इनका मीनिंग्स निकाल के भी इनको अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। अच्छा, आपके सामने यहाँ पर आ रहा है, अ, नाइनटीन्थ और ट्वेंटी नाइनटीन के अंदर आपको एक्टिव पैसिव करने। अच्छा, somebody told me that there had been a robbery in the jewelry exhibition. अच्छा, I was, I was, ये देखिए यहाँ I was informed, I was told, I was told, I was told. अच्छा, अबाउट यहाँ पर कहीं है क्या अबाउट, जो हम इसमें अबाउट डालेंगे? नहीं, अबाउट तो इसमें हम नहीं डालेंगे, तो इसको हटा देते हैं। अच्छा, I was told by somebody about that, about, about, अच्छा यहाँ पर नहीं है। I was told, I was told by somebody about a robbery in the jewellery, ये नहीं हो सकता, ठीक है, ये भी कट गया यहाँ पर। अच्छा, I was, I was told by somebody that there has, has क्यों आएगा, क्योंकि यहाँ पर, अ, हेड लिखा हुआ है तो ये भी कटेगा। I was inform that there was a robbery in the, देखिए अब बात ये बनती है कि है तो सारे के सारे गलत, अब बनता क्या यहाँ पर, या तो बाय मिस्टेक हैज लिखा होगा, मैंने, मैंने नहीं लिखा है, ये एग्जाम के अंदर ही हैज की मतलब हैज लिखा हुआ था, अगर यहाँ पर हेड होता तब तो यही होता। फिलहाल मुझे लगता है कि मिस्टेक वहीं पर हुई है। अ, अब यहाँ पर रहे सही कसर तो हम यही कर सकते हैं, और तो क्या कर सकते हैं यहाँ पर, बेस्ट ऑफ बेस्ट छांटना पड़ता है हमें, या फिर गलत में से भी जो कम गलत है वो छांटना पड़ता है, तो यही सही लग रहा है। आगे यहाँ पर आते हैं, Rohan said where shall I be this time next month. यहाँ पर कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा, इसका ध्यान रखना। अरे यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा, इसका ध्यान रखना, क्योंकि क्वेश्चन मार्क नहीं लिखा हुआ है, कहीं आप सोचो कि ये क्वेश्चन है वेयर से स्टार्ट कर दिया शायद, नहीं। अच्छा यहाँ पर कह रहा है रोहन, अ, रोहन कंटेम्पलेटेड वेयर। अच्छा यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना, नेक्स्ट टाइम को, नेक्स्ट टाइम को किस में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, फॉलोइंग मंथ। अच्छा तो फॉलोइंग मंथ वाले हाँ एक बार ले लेते हैं, तो नेक्स्ट मंथ तो यहाँ पर ये कट गए, ओके, और फर्स्ट और सेकंड ही बच, फर्स्ट और फोर्थ ही बचते हैं। अब फर्स्ट के ऊपर और फोर्थ के ऊपर देख लेते हैं। Contemplated wondered where, where shall he be that be the following month, where he would be that where, तो यहाँ पर आपके सामने आ गया फोर्थ, क्लियर। यहाँ पे ट्वेंटी वन से लेके ट्वेंटी फाइव तक अब आपके सामने आ रहे हैं क्लोज टेस्ट। आपको एक बार ये क्लोज टेस्ट जितना भी दिया आपके सामने, एक बार आप जरा पढ़िए और फिर अपनी तरफ से करने की कोशिश करिए। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने पढ़ने की कोशिश की होगी। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, चीज़ें होती है ना कि आपके नंबर बना देती है, ये प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा इस पे आते हैं, the mode of actions, the mode of action are dash in science and religion. मतलब कुछ जो मोड होते हैं, कुछ एक्शंस के जो मोड होते हैं साइंस और धर्म में, वो सेम होते हैं या डिफरेंट होते हैं, इक्वल होते हैं, रेलेवेंट होते हैं। रेलेवेंट तो हो नहीं सकते, इक्वल भी नहीं हो सकते, आपको ही पता है नहीं होते हमेशा साइंस और धर्म के ऊपर तो वैसे भी, अ, बहस चलती रही है। तो यहाँ पर सिमिलर नहीं होगी तो आपके सामने चिक चिक के बोल रहे different. The modes of action are different in science science and religion. अच्छा, science relies on experiment, science जो है वो एक्सपेरिमेंट के ऊपर करता है विश्वास, whereas religion is based on experience. और जहाँ एक रिलीजियन है, एक धर्म है, वो किसके ऊपर, एक एक्सपीरियंस के ऊपर बेस होते हैं। अब यहाँ पर हो गया any religion, any religion dash, any religion dash religious dash whether it is Christ or Ramakrishna is personal and dash. Any religion. अब यहाँ पर, यहाँ पर एक आपने पूरी ध्यान से पढ़ा होगा ना, the mode of action are different in science and religion. Science relies on experiment where whereas religion is based on experience. Any religion experience whether it is Christ or Ramakrishna is personal and, बात हो रही है पर्सनल की, अकेला पर्सनल की बात हो रही है, ध्यान रखना। वो इररिलेवेंट होगा, वो सिग्निफिकेंट होगा, वो सब्जेक्टिव होगा या ऑब्जेक्टिव होगा। भाई वो सब्जेक्टिव होगा क्योंकि वो एक पर्सन के ऊपर है। यहाँ पर सब्जेक्टिव का मतलब होता है वो एक पर्सन के सोच के ऊपर, पर्सनल एंड सब्जेक्टिव होता है वो, ठीक है। वो कोई जरूरी नहीं कि आप जो फॉलो कर रहे हो वो सामने वाला भी और कोई भी फॉलो करे, ऐसा नहीं हो सकता ना, वो सब्जेक्टिव है, वो पर्सनल है। Science on the other hand is marked by objective, लेकिन ये इसको हर जगह फॉलो किया जाता है। Theory has to be corroborated by dash proof providing. अच्छा, जो थ्योरी है वो क्या होती है, मतलब उनको समझाया होता है बड़े ही किससे, वास्तविक प्रूफ दिए होते हैं, तो टेंजिबल, टेंजिबल यहां पर आएगा, तो टेंजिबल ही आ गया यहाँ पर, tangible proof providing material comfort. The frontier, जो सीमा होती है साइंस की, do not end in knowledge, केवल नॉलेज पे ही वो नहीं होती, but are dash to the formation of appliance for actual use. भाई वो एक्सटेंडेड की हुई होती है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई होती है कि भाई आप उसको उपकरणों में भी एक एक्चुअल यूज कर पाएँ। तो यहाँ पर आ गया फोर्थ, क्लियर। तो ये तो था 10 अगस्त, अरे कहाँ गया, 10 अगस्त 2017 के CGL में, 2017 में CGL में आया हुआ सेकंड शिफ्ट में पेपर, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये समझ में आएगा और ये बेस्ट चीज़ है कि आपकी इससे तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगी। आपको एरर से रिलेटेड, आपको वन वर्ड्स, आपके सामने spelling test, idioms, direct indirect, cloze test हो गया, या फिर जम आपके सामने जो पी क्यू आर एस हो गया जिससे बच्चे काफ़ी ज़्यादा घबराते हैं, वो वाली भी एक प्रैक्टिस हो जाती है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो समझ में आएगी। तो अगर आपको यहाँ पर पीडीएफ चाहिए इस वीडियो से रिलेटेड, तो आपको एक टेलीग्राम का लिंक मिल, मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं। ज़्यादा पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहे आपके लिए वीडियो बनाने की। Thank you for watching this video.